नमस्कार दोस्तों, study for all agriculture competitive exam में आपका स्वागत है। आज हम Rotation intensity के बारे में बात करेंगे। तो जैसा कि जनरली Competitive Exam में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन जैसे कि अभी यूपी टेट जो एग्ज़ाम हुआ था तो इसमें एक क्वेश्चन इसमें पूछा लिया जाता है, जैसे कि इसमें क्वेश्चन इस टाइप के पूछे जाते हैं, जैसे आपका एग्जाम्पल के तौर पर दे दिया जाएगा मेज, शुगर केन, रैटून, और पूछ लिया जाएगा कि इसकी Rotation intensity कितनी होगी। उसमें चार ऑप्शन आपको दे दिए जाते हैं, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, इस तरीके के ऑप्शन उसमें बना के दे दिए जाते हैं। तो इसको बस ये आपको अगर इसका जो फार्मूला है, अगर बेसिक चीज़ें आप जानते रहेंगे तो किसी भी क्रॉप का अगर कभी भी आपका Rotation intensity पूछा जा रहा है तो आप बड़े आसानी से उसको लगा सकते हैं। तो Rotation intensity इसको जानने से पहले जैसे कि ये आपका फार्मूला हो जाएगा, Rotation intensity हम कैसे निकालेंगे, तो इसकी सघनता, तो number of crop grown in a field, अर्थात ये आपका फील्ड हो गया, जैसे कि ये आपका फील्ड है तो इस फील्ड में हम कितनी क्रॉप ग्रो कर रहे हैं, और ईयर ऑफ रोटेशन अर्थात उसका क्रॉप का जो रोटेशन है वो कितने ईयर का है। तो इसके लिए दो चीज़ें होती हैं कि हमें crop rotation के बारे में जानना चाहिए कि crop rotation कैसे होता है। तो जनरली जो एग्रीकल्चर स्टूडेंट हैं उन्हें मालूम है, जो नॉन एग्रीकल्चर हैं तो जनरली ये जीके के क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है। तो उनके लिए जैसे कि आपका जो एग्रीकल्चर स्टार्ट होता है वो खरीफ, रबी, जायद, अर्थात खरीफ, रबी, जायद में कितनी फसलें क्या नाम का की बुआई हो रही है वो अपान उसका क्या हो जाएगा कि कितने मतलब वन ईयर में या दो ईयर या तीन ईयर ये कितना है। तो इसके लिए जैसे कि आपका ये है मेज है, शुगर केन, रैटून, तो ये आपको याद रखना है कि जब भी आप बनाएंगे, जैसे आपका जो एग्जाम्पल के तौर पर अगर ये दिया जा रहा है, जैसे आपका एग्जाम्पल के तौर पर मेज दे दिया गया शुगर केन और रैटून, तो मेज क्या हो गया आपका खरीफ क्रॉप, ये आप जानते हैं, यहीं से आपका स्टार्ट हो गया। मेज क्या हो गया आपका खरीफ, और शुगर केन जैसे इसका हम रबी में भी ट्रांसप्लांटिंग कर सकते हैं, या रबी में इसकी करें, या कहें कि फरवरी मार्च जो होता है, फरवरी मार्च में हम इसकी करें, या सितंबर अक्टूबर में। तो ये शुगर केन हो गया। तो शुगर केन अगर हम इसकी ट्रांसप्लांटिंग करते हैं तो इसकी जो हमें यील्ड मिलेगी वो नेक्स्ट ईयर मिलेगी, अर्थात ये यहाँ तक का जो हो गया पूरा सीरियल वो कितने साल का हो गया, दो साल। अर्थात अगर हम केवल मेज और शुगर केन लेते हैं तो मेज और शुगर केन जो हो जाएगा वो दो साल का हो जाएगा आपका क्रॉप। लेकिन यहाँ थर्ड क्रॉप ली जा रही है, रैटून लिया जा रहा है, अर्थात ये अगर हम सितंबर अक्टूबर में गन्ने की हार्वेस्टिंग कर लेते हैं तो नेक्स्ट ईयर जो हमारा गन्ना प्राप्त होगा, तो इसका मतलब उसका जो ड्यूरेशन है अगर ये हमारा क्या नाम का सितंबर अक्टूबर या दिसंबर तक हमने हार्वेस्टिंग कर ली है शुगर केन की, तो अब ये जब हमारा गन्ना स्टार्ट क्या नाम का तैयार होगा तो वो नेक्स्ट ईयर हम इसकी हार्वेस्टिंग कर सकते हैं सितंबर या अक्टूबर में। तो इसका मतलब क्या हो गया कि इसका जो ईयर है वो ईयर कितना हो गया, तीन, अर्थात इसका ईयर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा।
और इसमें नंबर ऑफ क्रॉप कितनी हो गई, तीन हो गई। तो अब अगर हमें इसकी Rotation intensity निकालनी है तो number of crop grown in a field, अर्थात ये जो आपकी फील्ड है, आपका ये एक फील्ड है, इसमें आपने मेज लिया, खरीफ सीजन में आपने मेज लिया, तो ये आपकी मान लीजिए कि आपकी ये छः महीने की क्रॉप हो गई। उसके बाद आपने फरवरी मार्च में जो है शुगर केन की सोइंग कर दी। तो अब जब शुगर केन की सोइंग आप करेंगे तो ये नेक्स्ट ईयर जब इसकी मैच्योरिटी होगी तो कह सकते हैं कि फरवरी मार्च से लेके ये मैच्योर आपका जन दिसंबर में आप इसकी हार्वेस्टिंग कर रहे हैं। तो अगर दिसंबर में हार्वेस्ट कर रहे हैं तो ये कम से कम दस महीने की, अर्थात ये दस छः सोलह महीने का क्रॉप हो जाएगा। और प्लस ये जो रैटून है ये नेक्स्ट ईयर की क्रॉप, अर्थात ये अब आपकी दिसंबर में इसका क्या नाम की हार्वेस्टिंग हो गई है, लेकिन इस रैटून क्रॉप की जो हार्वेस्टिंग होगी नेक्स्ट ईयर के क्या नाम के नेक्स्ट ईयर के दिसंबर जनवरी में हार्वेस्टिंग करेंगे। तो इसका मतलब ये हो गया कि इसका जो क्रॉप है वो आपकी तीन क्रॉप है, लेकिन इसका मतलब ये आप टोटल क्रॉप कौन कितनी ले रहे हैं, तो ये आपका क्लियर है, टोटल क्रॉप तो आप तीन ले रहे हैं, बस ये देखना होता है कि ईयर ऑफ रोटेशन कितना हो रहा है। तो ये ईयर ऑफ रोटेशन आपका तीन हो रहा है। तो ये सिंपली सा इसका जो हो जाएगा कि three upon three into hundred, अर्थात इसकी Rotation intensity कह सकते हैं कि हंड्रेड हो जाएगी। अर्थात ये जो आपका क्रॉप है इस क्या नाम का Rotation intensity इस क्रॉप की आपकी कितनी हो जाएगी, हंड्रेड हो जाएगी। तो ये आपका अगर इसमें चार ऑप्शन आपको दिए जा रहे हैं, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ, तो इसका आप हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए कि इसकी Rotation intensity हंड्रेड होगी। तो रैटून इसलिए हमने एग्जाम्पल में लिया क्योंकि रैटून का जो है जनरली सब कंफ्यूज होते हैं। उसके बाद सेकंड जो एग्जाम्पल है वो ज्वार है, ग्वार, ज्वार प्लस, प्लस ग्वार और बरसीम प्लस ओट। अर्थात अगर ये जैसे ये अगर दिख रहा है इस तरीके का, मतलब ये आपका एक सीजन कंप्लीट है। और अगर प्लस है तो प्लस का मतलब हो गया कि आपका इंटर क्रॉपिंग, इंटर क्रॉपिंग अगर सोइंग हो रही है तो वो एक क्रॉप मानी जाती है। अगर इंटर क्रॉप में हम सोइंग कर रहे हैं तो ये दो क्रॉप न मान के एक क्रॉप, तो इसलिए हम इस एग्जाम्पल को रखें कि हो सकता है कभी-कभी इस तरीके की क्वेश्चन पूछ दे। तो अगर ज्वार प्लस ग्वार पूछा जा रहा है तो ये सेम एक क्रॉप होगी। तो इसका मतलब हो गया कि ज्वार जो हो गया हमारा वो खरीफ सीजन का क्रॉप हो गया, तो ये एक क्रॉप हुई। और बरसीम प्लस ओट जो होता है ये हम रबी सीजन में लेते हैं, तो रबी सीजन में क्या नाम का ओट हुआ या बरसीम हुआ, तो ये भी हमारी एक क्रॉप, अर्थात दोनों मिलके कितनी क्रॉप हुई, दो क्रॉप हुई। और इनका जो ईयर है, इनका जो ईयर हो जाएगा crop rotation ईयर कह सकते हैं, ईयर ऑफ रोटेशन जो है वो एक साल का है। अर्थात ये जो सेम फील्ड पे हम ज्वार प्लस ग्वार या बरसीम प्लस ओट जो ले रहे हैं एक साल में हम ले रहे हैं, तो इसकी एक two into one two upon one into hundred, अर्थात इसकी Rotation intensity जो हो जाएगी वो आपकी दो सौ हो जाएगी। तो इसका मतलब है कि मिक्स्ड क्रॉपिंग अगर हम कर रहे हैं या क्या नाम का ये प्लस जो हो गया मिक्स्ड क्रॉपिंग कर रहे हैं या इंटर क्रॉपिंग कर रहे हैं, तो अगर इस तरीके की जो क्रॉप है वो एक सिंगल क्रॉप आपकी मानी जाएगी। उसके बाद है थर्ड एग्जाम्पल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पैडी हो, पी हुआ, पी हुआ, शुगर केन और रैटून। तो अर्थात अब इसका हमें Rotation intensity निकालना है। Rotation intensity तो सिंपल सी बात आपको समझ में आ गई कि number of crop grown in field, तो ये आपको पता है एक दो तीन चार, अर्थात आप कितनी क्रॉप ले रहे हैं, चार क्रॉप ले रहे हैं। अब हमें बस ये पता लगाना है कि ईयर ऑफ रोटेशन इसका क्या हो रहा है। तो पैडी, पैडी आपने खरीफ सीजन में लिया, उसके बाद आपने पी अर्थात रबी सीजन में आपने पी लिया, फिर हम क्या नाम के पी की जो है हमने हार्वेस्टिंग कर ली, कह सकते हैं कि फरवरी मार्च के सीजन में हम जो है हार्वेस्ट कर ले रहे हैं इसको। तो इसका जो फरवरी मार्च में या कह सकते हैं कि लेट अप्रैल में जो है हम मटर की पी की हार्वेस्टिंग, सब्जी वाली मटर हो सकती है ये, तो इसकी हार्वेस्टिंग करके हम जो है शुगर केन की सोइंग कर दे रहे हैं। तो शुगर केन की जब सोइंग करेंगे तो इसकी जो हार्वेस्टिंग होगी वो नेक्स्ट ईयर होगी, अर्थात यहाँ तक जो हमारा ईयर हो जाएगा वो दो हो जाएगा। और जब हम रैटून क्रॉप ले रहे हैं तो इसका मतलब इसका ईयर हो जाएगा तीन। तो अब इसका मतलब ये हो गया कि फोर क्रॉप ले रहे हैं और नंबर ऑफ ईयर जो है, ईयर ऑफ रोटेशन जो हो जाएगा वो थ्री हो जाएगा इंटू हंड्रेड। तो इसका मतलब इसकी जो Rotation intensity निकलेगी वो वन थ्री थ्री निकलेगी। तो ये आपका क्या नाम का राइट हो जाएगा, राइट आंसर क्या नाम का वन थ्री थ्री परसेंट, अर्थात ये क्या हो जाएगा आपका एक सौ तैंतीस परसेंट। तो ये आपकी जो है क्या नाम के Rotation intensity हो जाएगी। अब अगर यही रैटून क्रॉप की जगह रैटून के बाद क्या नाम का आपका वीट क्रॉप भी ले सकते हैं अगर इंटेंसिव फार्मिंग हम करें तो इंटेंसिव फार्मिंग के अंतर्गत हम रैटून का जो है रैटून क्रॉप में आपने दिसंबर में हार्वेस्टिंग कर ली और दिसंबर या लास्ट या जनवरी में आप जो हलना एक वैरायटी होती है वीट की उसका कल्टीवेशन कर सकते हैं, जो कि क्या लेट जो मतलब कि सोइंग वैरायटी जो आपकी वीट की उसको आप ले सकते हैं। तो अगर ये नंबर ऑफ क्रॉप यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ नंबर ऑफ क्रॉप अगर वीट का भी ले रहे हैं तो नंबर ऑफ क्रॉप यहाँ आपका पाँच हो जाएगा और नंबर ऑफ ईयर क्या हो जाएगा थ्री, अर्थात नंबर ऑफ ईयर आपका थ्री और नंबर ऑफ क्रॉप आपका फाइव, तो इंटू हंड्रेड, अर्थात इसका जो आपका Rotation intensity होगा वो one six six point six percent. तो ये आपका टोटल Rotation intensity निकालने का क्या तरीका है, इसका क्या फार्मूला है, और बस आपको ये निकालना मालूम होना चाहिए कि ईयर ऑफ रोटेशन आप कैसे निकाल लेंगे। तो इसके लिए तीन चीज़ें हैं। अगर आपको मिक्स क्रॉप दिया जा रहा है तो आप अगर ये तो इसको आप सिंगल क्रॉप के रूप में मान लेंगे, या अगर कहीं ऐसा हुआ कि वो चारे के लिए फसल के यूज की हुआ है, अर्थात ग्रीन मैन्योरिंग के लिए अगर वो यूज होता है तो ग्रीन मैन्योर जो क्रॉप होती है, अगर हम ग्रीन मैन्योर के लिए किसी क्रॉप का यूज करते हैं तो वो आपका नहीं माना जाएगा, क्रॉप के रूप में नहीं मानी जाती है। जैसे कि आप अगर सनई हुआ, सनई का अगर आप यूज कर रहे हैं, सनई प्लस सनई, उसके बाद शुगर केन ले रहे हैं। अर्थात आपने खरीफ में सन हेम्प लिया, खरीफ में आप क्या ले रहे हैं, सन हेम्प ले रहे हैं, उसके बाद आप शुगर केन ले रहे हैं। तो शुगर केन जो होगा वो दो ईयर की क्रॉप हो जाएगी, लेकिन ये नंबर ऑफ क्रॉप जो होगा वो एक होगा और इसका जो ईयर हो जाएगा वो दो हो जाएगा और इंटू हंड्रेड, अर्थात इसकी जो Rotation intensity होगी वो फिफ्टी होगी। तो ये चीज़ें ध्यान रखना है कि अगर आप क्या नाम के ग्रीन मैन्योर के लिए यूज ले रहे हैं तो वो आपका क्या नाम का क्रॉप के रूप में उसको हम ऐड नहीं करते हैं।